जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel best study point में। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए मैथ का कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर के आया हूँ और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए देर ना करते हुए हम शुरू करते हैं। तो देखिए पहला प्रश्न दोस्तों, पहला प्रश्न आ रहा है आपका, किसी वस्तु का क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का तीन बटा चार है तो उस वस्तु पर कितने परसेंट का लाभ होगा। सिंपल सा प्रश्न है दोस्तों। देखिए बोल रहा है क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का तीन बटा चार है, बस इतना ही लाइन ध्यान दीजिए दोस्तों। क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का तीन बटा चार है। अब क्रय मूल्य हमारा जो है तीन है, विक्रय मूल्य हमारा चार है, ठीक है। अब यहाँ लिखते हैं विक्रय मूल्य चार और क्रय मूल्य हमारा हो गया तीन, तो हमारा क्या होगा इसमें एक परसेंट का लाभ होगा। लाभ कितना होगा दोस्तों, एक होगा दोस्तों, सॉरी एक परसेंट नहीं, एक का लाभ होगा, लाभ एक का होगा। तो बोला उस कितने परसेंट का लाभ होगा। अब लाभ हो रहा है एक का, तो लाभ परसेंट बराबर, लाभ परसेंट बराबर, लाभ परसेंट बराबर होता है लाभ गुने सौ बटा क्रय मूल्य होता है। अब लाभ हमारा देखिए एक है, यहाँ एक लिख दीजिए, सौ लिख दीजिए और बटा में क्रय मूल्य हमारा कितना है तीन है। अब ये कटेगा नहीं दोस्तों, तो क्या कीजिएगा डिवाइड कर दीजिए, तो आ जाएगा तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट दोस्तों। यही हमारा जो है सो लाभ परसेंट होगा। तो कितना है दोस्तों तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट, यही आपका आंसर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। दूसरा प्रश्न को देखिए, दूसरा प्रश्न क्या रहा है आपका, किसी वस्तु को बेचने पर उसका लाभ विक्रय मूल्य का दो बटा सात है, तो लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। अब यहाँ दे दिया है लाभ दोस्तों, ठीक है, लाभ विक्रय मूल्य का दो बटा सात है, यानी लाभ जो है सो पहले वाला आ गया, ठीक है, और विक्रय मूल्य हमारा नीचे वाला आ गया। तो अब लिखिए यहाँ विक्रय मूल्य कितना है सात है और लाभ हमारा कितना है तो दो है। हम बेचे इसको सात में और फायदा हुआ था दो हुआ था, ठीक है, तो हमारा क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, क्रय मूल्य हमारा पाँच हो जाएगा। अब बोला लाभ परसेंट ज्ञात कीजिए, तो लाभ परसेंट बराबर अभी मैं आप लोग को बताया हूँ, लाभ परसेंट बराबर लाभ गुने सौ बटा क्रय मूल्य, ये फार्मूला होता है दोस्तों। अब देखिए लाभ हमारा देखिए दो का है, गुने में सौ लिख दीजिए और बटा में क्रय मूल्य पाँच है। अब इसको काट दीजिए पाँच से बीस बार में, बीस पच्चीस सौ। अब इसको गुना कीजिएगा तो बीस दूनी चालीस, ठीक है। तो लाभ परसेंट कितना आया दोस्तों, तो चालीस परसेंट, यही हमारा आंसर हो जाएगा। देखिए सी नंबर में दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और तीसरे प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। तीसरा नंबर प्रश्न देखिए, तीसरा नंबर प्रश्न कह रहा है एक दुकानदार त्रुटिपूर्ण तराजू के माध्यम से वस्तुओं को खरीदते समय 10% घोटाला करता है तथा बेचते समय 10% घोटाला करता है, उसका लाभ परसेंट कितना है। यानी खरीदना था उसको एक के जी तो 1100 ग्राम जो है सो ले लेता है, और जब बेचता है तो देना चाहिए था उसको 1000 ग्राम, तो देता है कितना, वो देता है 900 ग्राम दोस्तों, ठीक है। अब खरीदते समय वो जो है सो 10% घोटाला करता है, यानी 100 ग्राम लेना था तो वो 110 ग्राम ले लेता है। कितना ले लेता है, तो 110 ग्राम ले लेता है। और क्या करता है, जब बेचता है तो 10% का घोटाला करता है, ठीक है। तो इधर भी 10% का लाभ हुआ उसको, यहाँ भी 10% का लाभ, यहाँ भी 10% का लाभ, तो इसको जो है सो ये 110% हो गया, बटा में 100 कर दीजिए आप। अब इसको काटिए, ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो कट गया। अब हमारा आ गया ग्यारह गया एक सौ इक्कीस आ गया, ठीक है। अब जो है सो उसका लाभ परसेंट कितना हुआ, देखिए 100 से अधिक आता है तो लाभ होता है और 100 से कम आता है तो हानि होती है। यहाँ 121 आया है, ठीक है, तो 121 में 100 घटा दीजिए तो हमारा लाभ परसेंट कितना आया दोस्तों, तो 21% आया। यही आपका आंसर हो गया। बस कुछ नहीं करना है, इन दोनों का गुना करना है, परसेंटेज में परसेंटेज हटाने के लिए बटा में 100 कर देना है, ठीक है। काट दीजिए, 121 आया। अब 100 से ज़्यादा है तो 21% लाभ हो गया। चलिए सिंपल सा प्रश्न था दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और चौथे प्रश्न को देखते हैं। चौथा नंबर प्रश्न देखिए, चौथा नंबर प्रश्न बोल रहा है एक दुकानदार 10% लाभ पर चाय बेचता है तथा वास्तविक माप से 20% कम तोलता है, उसका कुल लाभ कितने परसेंट है। वो क्या करता है, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, 10% लाभ पर चाय बेचता है, यानी 100 का चाय जो है सो 110 में बेचता है, ठीक है। और फिर क्या करता है, वो वास्तविक माप से 20% कम तोलता है, यानी 100 ग्राम तोलना चाहिए तो वो 80 ग्राम ही तोलता है, ठीक है। और बोलता है तो उसका तो बोलता है तो उसका कुल लाभ कितने परसेंट है। अब देखिए अब हमारा जो है ये विक्रय मूल्य हो गया दोस्तों और ये हमारा क्रय मूल्य हो गया, ठीक है। क्योंकि देखिए वो कम तोलता है तो वो 80 ग्राम ही देता है, ठीक है। तो ये क्रय मूल्य हो गया और ये विक्रय मूल्य हो गया, ठीक है, 110 ग्राम। तो अब देखिए इसको अंतर निकालिए, अंतर बराबर कितना हो रहा है, 30 का अंतर हो जा रहा है, ये 30% का, और 30% बराबर हमारा जो है कितना है, ओ सॉरी दोस्तों थोड़ा सा मिस्टेक किया मैं, देखिए ये क्या परसेंटेज में नहीं होगा दोस्तों, ठीक है। यहाँ पूछ रहा है हमारा लाभ परसेंट पूछ रहा है दोस्तों, ठीक है। तो अंतर 30 आया, यानी अब लाभ परसेंट, ये लाभ आया दोस्तों, ठीक है, ये लाभ आया, तो लाभ परसेंट बराबर, लाभ परसेंट बराबर अभी बताए लाभ गुने सौ बटा क्रय मूल्य, तो क्रय मूल्य हमारा 80 है, ठीक है। अब इसको काट दीजिए दोस्तों, ये 20 चौके 80 और 20 पचे सौ, अब दो दूनी चार, ये 15 कट गया, 15 पचे 75 आ गया बटा दो। अब इसको काटिएगा आप तो सैंतीस पूर्णांक एक बटा दो परसेंट आएगा दोस्तों, यही आपका आंसर हो जाएगा। चलिए, तो लाभ परसेंट कितना हुआ, तो सैंतीस पूर्णांक एक बटा दो परसेंट दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और पांचों प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। पांचों प्रश्न देखिए, पांचों प्रश्न क्या रहा है आपका, 144 मुर्गियां बेचने पर महेश को 6 मुर्गियों के बिक्री मूल्य के बराबर घाटा हुआ, तो उसके घाटे का प्रतिशत कितना है। अब यहाँ दोस्तों देखिए 144 मुर्गी बेचता है महेश, जो है 144 मुर्गियां बेचता है और 6 मुर्गी के बिक्री मूल्य के बराबर घाटा हुआ, तो विक्रय मूल्य हमारा कितना हो गया, तो विक्रय मूल्य 144 हो गया, 144। और जब घाटा हुआ 6 मुर्गी, ठीक है, कितना मुर्गियां घाटा हुआ दोस्तों, तो 6 मुर्गी, तो हानि, हानि बराबर 6 मुर्गियां। तो हम जब हानि होता है तो विक्रय मूल्य के साथ क्रय मूल्य ये हानि जुड़ जाता है, तो वो क्रय मूल्य बनता है दोस्तों। तो क्रय मूल्य बराबर ये जोड़ दीजिएगा तो हमारा 150 हो जाएगा, क्रय मूल्य हमारा 150 हो गया। तो पूछ रहा घाटा, घाटे का प्रतिशत कितना है, यानी हानि प्रतिशत कितना है, तो हानि बराबर, हानि बराबर हमारा हो जाता है हानि परसेंट बराबर हानि गुने सौ बटा क्रय मूल्य, ये फॉर्मूला होता है दोस्तों। तो हानि हमारा कितना है, तो छः है गुना सौ कर दीजिए बटा में क्रय मूल्य, क्रय मूल्य हमारा डेढ़ सौ है। अब इसको काट दीजिए दोस्तों, इसको काटिएगा तो ये दो बार में, ये तीन बार में, और तीन से काटे तीन दूनी छः यानी चार परसेंट दोस्तों। तो हमको घाटा कितना हुआ, तो घाटे का परसेंटेज कितना है, तो चार परसेंट है दोस्तों। ये आपका आंसर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। गर्मी बहुत ज़्यादा है दोस्तों, बारिश होने ही रही है। अब रूम बंद करके जब रिकॉर्डिंग करता हूँ थोड़ा सा गर्मी से परेशान हो जाता हूँ, दिमाग भी काम नहीं करने लगता है। चलिए कोई बात नहीं, थोड़ा थोड़ा मिस्टेक हो ही जाता है। छठा प्रश्न देखिए दोस्तों, एक कपड़ा विक्रेता 33 मीटर कपड़ा बेचकर 11 मीटर कपड़े के बिक्री मूल्य के बराबर लाभ प्राप्त करता है, तो उसका लाभ परसेंट कितना है। 33 मीटर कपड़ा जो है बेचकर 11 मीटर कपड़े के बिक्री मूल्य के बराबर लाभ प्राप्त करता है, तो विक्रय मूल्य उसका कितना हो गया, तो विक्रय मूल्य हो गया 33 मीटर और जो है लाभ 11 मीटर, कपड़े मूल्य के बराबर लाभ प्राप्त करता है। देखिए लाभ लिखा हुआ है, तो 11 मीटर लाभ बराबर 11 मीटर, ठीक है। तो क्रय मूल्य हमारा कितना हो जाएगा, तो क्रय मूल्य बराबर हो जाएगा विक्रय मूल्य घटाओ लाभ, तो हमारा 22 मीटर हो जाएगा, ठीक है। अब पूछ रहा है उसका लाभ परसेंट कितना है, तो लाभ परसेंट बार बार मैं फार्मूला नहीं लिख रहा हूँ दोस्तों, आप लोग को याद हो गया होगा। तो लाभ परसेंट बराबर तो लाभ गुने सौ, लाभ हमारा कितना है, तो देखिए ग्यारह है, ग्यारह गुने सौ और बटा में क्रय मूल्य, तो क्रय मूल्य हमारा बाईस है, देखिए यहाँ बाईस लिख दीजिए। इस ग्यारह से काटिए दो बार में, ग्यारह दूनी बाईस, और दो से काटिए पचास बार में, तो हमारा पचास परसेंट जो है सो लाभ हो गया दोस्तों। यही आपका आंसर आ गया। तो सही आंसर क्या है दोस्तों, तो पचास परसेंट। चलिए आगे बढ़ते हैं और सातवें प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। सातवां प्रश्न देखिए, सातवां प्रश्न है आपका, एक आदमी एक वस्तु 20 परसेंट लाभ पर बेचता है, यदि वह उस वस्तु को 20 परसेंट कम में खरीदी होती और पाँच रुपया कम में बेची होती तो उसे 25 परसेंट का लाभ होता है। वस्तु का क्रय मूल्य क्या है? दोस्तों इस प्रश्न को आप लोग अच्छे से समझिएगा, नहीं तो फिर समझ में नहीं आएगा दोस्तों। अब ध्यान दीजिएगा दोस्तों, बोल रहा है एक आदमी वस्तु को 20% लाभ पर बेचता है, 20% लाभ पर बेचता है यानी 120%। यदि वह उस वस्तु को 20% कम में खरीदता खरीदी होती तो 5 रुपया कम और कम में बेची होती तो 25% का लाभ होता। तो 20% कम में खरीदी होती, इधर इसको आप लिखिए 20% कम यानी 80 में खरीदी होती, ठीक है, तो 5 रुपया कम बेच और कम में बेची होती तो 25% का लाभ होता यानी 125% हो जाता। बटा में 100 कर दीजिए परसेंटेज करने के लिए। अब काटिए इसको तो 25 चौके 100 और 25 पचे 125, ये चार दूनी आठ यानी 20 चौके 80, ये आ गया 20 पचे 100 आ गया, ठीक है। तो हमारा जो है 20% लाभ में बेचता, ठीक है, यहाँ आपका आ जाएगा 100%। अब इसका क्या कीजिए, अंतर कर दीजिए। अंतर करते हैं तो कितना आता है, तो 20% आता है। और इस 20% बराबर 5 रुपया कम में बेची जाती, ये 5 रुपया हो गया दोस्तों। इस 20% बराबर 5 रुपया, तो 100% पूछ रहा है क्रय मूल्य, और क्रय मूल्य जब भी होता है तो 100% में होता है, तो 100% बराबर दोस्तों। तो अब क्या कीजिए, 5 गुने 100 बटा ये 20 जो है सो बटा में आ जाएगा, इसको काट दीजिए, 5 चौके 20 और 4 से काटेगा इसको तो 25 आ जाएगा दोस्तों। ये आपका 25 आ जाएगा दोस्तों। क्रय मूल्य कितना आया, तो 25 आया दोस्तों। आइए आपका आंसर हो गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आठवें प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। आठवां प्रश्न देखिए दोस्तों, सेम प्रश्न है। देखिए दोस्तों आठवां प्रश्न बोला, एक वस्तु को 12% लाभ पर बेची गई, यदि उसका लागत मूल्य 10% कम होता और बिक्री मूल्य 5.75 रुपया अधिक होता, 5 रुपया 75 पैसा अधिक होता तो लाभ 30% हो जाता। उस पर 20% लाभ पाने के लिए उसे कितने रुपये में बेचा जाना चाहिए। अब गौर से ध्यान दीजिएगा दोस्तों, अगर नहीं अच्छे से समझिएगा तो नहीं बनेगा बाद में आपसे प्रश्न। 12% लाभ पर बेची, ये 112 हो गया, ठीक है। उसके वो बाद बोल रहा है उसका लागत मूल्य 10% कम होता, लागत मूल्य, ठीक है, क्रय मूल्य 10% कम होता तो बिक्री मूल्य पर 5 रुपया 75 पैसा अधिक होता तो लाभ 30% हो जाता। इस 30% बराबर, ठीक है, एक मिनट, दस परसेंट कम होता, उसका लागत मूल्य दस परसेंट कम होता, इधर कीजिए इसको नब्बे परसेंट, दस परसेंट कम यानी नब्बे परसेंट गुने ये जो है पाँच रुपया पचहत्तर रुपया पैसा अधिक होता तो लाभ जो है तीस परसेंट हो जाता, तो तीस परसेंट हो जाता। अब एक तीस परसेंट हो जाता यानी एक सौ तीस हो जाता। इसको बटा में कर दीजिए और इसको काट दीजिए परसेंटेज हटाने के लिए, ये कटा, ये कटा, ये कटा, ये कटा, ठीक है। अब तेरह नवा सत्रह से आ गया, इसका लागत मूल्य कितना आ जाएगा, तो एक सौ सत्रह रुपया आ जाएगा दोस्तों, ठीक है, ये परसेंटेज में आ जाएगा। अब इसका अंतर कर दीजिए, और जब इसका अंतर करेंगे हम तो ये पाँच परसेंट आ जाएगा दोस्तों, और इस पाँच परसेंट बराबर पाँच रुपया पचहत्तर पैसा आता है, कितना अधिक हो जाता है। इस पाँच परसेंट बराबर दोनों का अंतर किए तो ये पाँच रुपया पचहत्तर पैसा हो जाता। तो अब बोल रहा है बीस परसेंट लाभ पाने के लिए तो एक सौ बीस परसेंट बराबर, ठीक है, एक सौ बीस परसेंट बराबर पाँच गुने पचहत्तर, पाँच पॉइंट पचहत्तर गुने एक सौ बीस बटा ये पाँच हमारा नीचे आ जाएगा दोस्तों। अब देखिए इस पॉइंट को हटाने के लिए पॉइंट दिए और दो अंक है तो दो जीरो दिए। अब काट दीजिए इसको, ये कटा बीस पच्चीस सौ और बीस छके बीस से। अब इसको काटिए, पाँच एकम पाँच और पाँच एकम पाँच और पाँच पच्चीस पच्चीस, कट गया दोस्तों। अब इसको काटिए पाँच से, पाँच दूनी दस और पाँच दिए पंद्रह, अट्ठाईस छके अगर गुना कीजिएगा आप तो आपका आ जाएगा एक सौ अड़तीस दोस्तों, ठीक है। तो उसे कितने रुपये में बेचा जाना चाहिए, तो एक सौ अड़तीस रुपये में बेचा जाना चाहिए दोस्तों। यही आपका आंसर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों और नौवें प्रश्न को देखते हैं। नौवां प्रश्न देखिए, नौवां प्रश्न क्या रहा है दोस्तों, एक व्यक्ति अपनी घड़ी पाँच परसेंट हानि पर बेची, यदि वह छप्पन रुपया पच्चीस पैसा में अधिक में बेचा जाता तो लाभ दस परसेंट होता, मेज का लागत मूल्य क्या है। अब मेज का लागत मूल्य ध्यान दीजिएगा दोस्तों, एक व्यक्ति अपनी घड़ी पाँच परसेंट हानि पर बेची यानी पंचानवे में बेची होगी, यदि वह छप्पन रुपया पच्चीस पैसा अधिक में बेचता तो उसे दस परसेंट लाभ होता। कम या अधिक मैं बार बार बताता हूँ, वो अंतर को बताता है दोस्तों, ठीक है। तो दस परसेंट जो है सो लाभ होता। कितना? दस परसेंट लाभ होता दोस्तों। जब दस परसेंट लाभ होता तो यहाँ लिखिए एक सौ दस, ये परसेंटेज में कर दीजिए दोस्तों। और जब इसका अंतर निकालेंगे, अंतर तो कितना आ जाएगा? हमारा आ जाएगा पंद्रह परसेंट आ जाएगा दोस्तों। ठीक है, इस पंद्रह परसेंट बराबर ये छप्पन रुपया पच्चीस पैसा होता है, छप्पन पॉइंट टू फाइव, ठीक है, five fifty six point two five, ठीक है। तो बोल रहा है लागत मूल्य, और लागत मूल्य जब भी होता है तो सौ परसेंट होता है, तो सौ परसेंट बराबर, सौ परसेंट बराबर ये छप्पन पॉइंट ये पच्चीस गुने सौ, और ये बटा में आ जाता है दोस्तों, ये पंद्रह जो है बटा में आ जाएगा। अब इस पॉइंट को हटाए और इधर दो अंक है तो एक सौ लिख दिए, ये काट दीजिए, ये काट दीजिए, अब इसको काट दीजिए। ठीक है दोस्तों, देखिए पाँच या पंद्रह और पाँच से काटे एक एक, पाँच दूनी दस और पाँच पच्चीस पच्चीस, और इसको तीन से काटिएगा तो आपका का आ जाएगा तीन सौ पचहत्तर आ जाएगा दोस्तों। कितना आएगा? तीन सौ पचहत्तर। तो यही आपका लागत मूल्य आ गया दोस्तों। तो लागत मूल्य कितना आ गया? तो तीन सौ पचहत्तर रुपया आ गया दोस्तों। यही आपका आंसर हो गया। तो सही आंसर क्या हुआ? तो तीन सौ पचहत्तर रुपया हुआ दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं और दसवें प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। ध्यान दीजिएगा, बोल रहा है प्रश्न प्रश्न दो बार आ गया दोस्तों, ठीक है। बोला एक घोड़े को बीस हजार रुपया में बेचने पर पच्चीस परसेंट लाभ होता है, यदि उसे चालीस परसेंट लाभ पर बेचा जाए तो घोड़े का विक्रय मूल्य क्या होगा? ठीक है, बीस हजार बेचने पर, बीस हजार में बेचने पर पच्चीस परसेंट लाभ होता है, तो यदि उसे चालीस परसेंट, पच्चीस परसेंट लाभ यानी एक सौ पच्चीस परसेंट, एक सौ पच्चीस परसेंट बराबर बीस हजार रुपया, ये बीस हजार रुपया, तो चालीस परसेंट लाभ बराबर यानी एक सौ चालीस परसेंट, एक सौ चालीस परसेंट बराबर बीस हजार गुने एक सौ चालीस बटा ये एक सौ पच्चीस बटा में आ जाता है। अब इसको काटिए, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, ठीक है, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस और पच्चीस अठे दो सौ, दो जीरो दे दीजिए। अब काटिए, पाँच से काटिए इसको तो सोलह पच्चीस अस्सी, एक सौ साठ, एक सौ साठ और एक सौ चालीस को गुना कीजिएगा तो बाईस हज़ार चार सौ आ जाएगा, बाईस हज़ार चार सौ, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो घोड़े का विक्रय मूल्य कितना आएगा हुआ दोस्तों? तो बाईस हज़ार चार सौ, यही आपका आंसर हो गया। चलिए दोस्तों, अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें दोस्तों।